असलाम लेकुम, आज की मेरी ए वीडियो माय फेम साशी के बारे में है कैसे हम सब, अमीद कर तूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे तो आज मैं एक ऐसे प्रोड़क्त पर आपको रिव्यू देने जारी हूं अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देती हूं PCOS का फुल फॉर्म, Olycystic Ovary Syndrome यानि यह एक ऐसी बिमारी है तो इसमें आपकी ovaries के उपर चाले जिने सिस्ट कहते हैं, चाले बन जाते हैं जिसके जिसके आपको रेगलर पीड नहीं आते, आपको वेड बहुत जादा बढ़ जाता है आपको एक स्किन कंडिशन जिसे कहते हैं, अकन्थासिस नाइगरिकन्स वह जाती है जिसमें आपकी गर्दन के पास निशान हो जाते हैं आपके अंडर रांज में, अंडर थाइस में निशान पर जाते हैं जिसके ज़रे से लड़ियां बहुत परिशान हो जाती है तो अगर आप इस चीज के साथ डाइगनॉस हुए हो तो आपके लिए ये चीज बहुत अच्छी है जिन लोगों को भी PCOS होता है, PCOS की भी टाइप होती है लेकिन मोस्ट फ्रीक्वेंट सबसे जादे देखी जाने वाली टाइप है इंसुलीन रिजिस्टेंट टाइप उसमें ही होता है कि आपकी बॉड़ि जो आपका जिगर है लिवर आपका जो पैंक्रियास उसके साथ एक पार्ट होता है, पैंक्रियास अब आपकी इंसुलीन बनाता है तो वह बहुत एक्सेसिव अमाउंट में इंसुलीन बनाना लग जाता है इंसुलीन जाद हो जाती है आपकी बॉड़ि में इसी वज़र से आपको टाइप 2 डाइबिटीज हो जाती है जैसे की औरेंज, ग्रेप्स, जिनमें सिट्रिक एसेड जादा हो और एप्रल्जी चीज़े जादा खाएं इसके साथ साथ अगर आप कार्डियो एक्सराइज़ कर सकते हैं घर पे भी कर सकते हैं, यूट्यूब पर बहुत सारे टिटोरियों है मेरी सारी सिस्टर्स इनको यह साथ मसला है मुझे पता है इसके साथ डील करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि मैं खुद इस चीज़ को फेस कर रही हूँ और करती रही हूँ तो मैं आपको इसके साथ जथ एक और भी बहुत अच्छी चीज बताऊंगी पीस के लिए जो कि बहुत अच्छी है यह सैशे है मायक फॉर्म या मायक फैम भी कैसे हैं आप इसको इसको प्रनाउंस कैसे करते हैं लेकिन यह मैंने यूस किया है और यह मुझे डॉक्टर ने रेकमेंड किये थे बहुत अच्छा है यह अभी मैं आपको डिटेल से बताती हूं लेकिन इसके उपर जो लिखा है मैं पहले बताती है उसके अंदर 30 सेशन है और यह प्रमोट करता है आपको आपकी इंसुलीन सेंसिटिविटी जब आपकी इंसुलीन सेंसिटिविटी खतम होगी यानि आपका ग्लुकोस का लेवल ब्लड का शुगर लेवल जगा पर आएगा तो यह PCOS वाला मसला खुझ बखुझ हाल होना शुचाएगा उसके लिए जैसे मैंने आपको बिताया कि आपको अपनी डाइट अच्छी रखनी है उसके लिए आपको अच्छे से एक्सराइस करनी है उसके लावर जब आपी सैशे भी पहेंगे साथ में तो आपकी इंसुलीन लेवल सही हो जाएगा जगा पर आजाएगा नेक्स्ट ये हल्दी ओव्रियन फ्रंक्शन एंड एक्क्वालिटी को प्रमोट करता है जिन लोग को PCOS नहीं है वो भी ये पी सकते हैं नेक्स्ट ये नॉर्मल हॉर्मोनल लेवल को सपोर्ट करता है यानि आपके जिसम में जो हॉर्मोन के मिगदार है उसको सही जगा पर आता है क्योंके PCOS एक ऐसी कंडिशन है जिसमें आपके हॉर्मोन जो हैं वो जातों बढ़ जाते हैं या कम हो जाते हैं ये ओर्जन फ्लेवर में है ये एक डाटरी सप्लिमेंट है अब मैं आपको दूसरी साइट पर करकर दिखाती हूँ इसके दूसरी साइट पर इसके कॉंटेंट लिखे मैं कि इसके अदर क्या क्या चीज़े है इसमें बहुत सारी चीज़े हैं जो के as a vitamin B आपकी body उस करती है ये वाली चीज़ें बहुत सारी detail हो जाएगी लेकिन specially जो इसमें चीज़ें है वो vitamin B के सारे groups है और vitamin C के सारे groups है तो vitamin A भी है इसमें vitamin E भी है यानि आपके खून की कमी vitamin D3 भी है आपके जिसम में जो दर्द होता है आपको कमजोरी फील होती है आपके muscles में you know जब आप सुपह उटता होगा कि कोई strength ही है आपके इंदर उठनी की तो ये सारी चीज़ें मिलकर जो है ये बहुत अच्छे से आपको energy प्रवाइड करती है vitamin D की deficiency भातम होती है तो ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी है आपके brain के लिए भी आपके इंसुलीन सेंसिटिविटी के लिए और इसकी जो प्राइस है ये है 3500 रुपीज इसके अदर 30 सेशे है और प्राइस इसकी 3500 है ये आपको किसी स्टोर से मिल जाएगा लेकिन असानी से नहीं मिलता ये किसी अच्छे पढ़े medical स्टोर से मिलता है अब मैं आपको बिताती हूं कि आपने इसको पीना कैसे है रोज आपने कभी भी आप एक सेशे मिक्स करके पी सकते है तो ये आपने एक सेशे रोज पीना है कैसे बिनाते मैं आपको बिताती हूं ये आपने देखा है आदा ग्लास पानी मैंने लिया थोड़ा सा क्योंकि इसके अंदर आर्टिफिशल तलर से आर्टिफिशल डाइस नहीं है इसलिए इसका तेस्ट होड़ा सा खराब है बट पी सकते हैं लेकिन मैं थोड़े जादा नख्रे करें पीने में तो यह देखिए ऐसा बन जाता है इसको आपने अच्छे से हल करना है तो हो ताकि इसकी नीचे की जो बेसिक चीजे हैं वो भी इसमें हल हो जाएं तो यह साशे बहुत अच्छा है आप पीकर देखिए अगर आप इसको एक महीना पीएंगे 30 साशे जो आपने रोज एक पीना आप कभी भी सकते हैं पूरे दिन में तो यह पीकर देखिए आप यह आपको ब इसकी अब्लार बहुत जादा बढ़ावा है से बहुत कंभी होता है मदलब जैसे रगुआ है आपको बहुत जादा है अबर आपको भीट को को में बीर मतीन कहता है और आप इसको भीकर देखिए दो मौन्स ब्रेखिए yan तो मैं बताता आब की यह जो किम्याने और ग्रत द मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें और मुझे कॉमेंट सेक्षिन में बताएं आप लोगों को और किन किन प्रोड़क्स पर किन किन चीज़ों पर वीडियो चाहिए तो मैं इंशालाथ कोशिश करूँगी कि आपके लिए बिल्कुर अनस रिव्यू के साथ वीडियो बनाओ तक अपना ख्याल रखियें अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो में शूर टू सब्सक्राइब और प्रेस्ट बेल आइकन अल्हाफिस